नमस्कार दोस्तों, मैं kuldeep saluja इस वीडियो में बताऊंगा कि क्या रंगों से वास्तु दोषों को दूर किया जा सकता है। कई वास्तुशास्त्री अपनी किताबों में जिक्र करते हैं और ये उपाय करते भी हैं, या अखबारों पढ़ने में भी आता है कि यदि कोई वास्तु दोष है तो उसके लिए अलग-अलग कलर बता रखे हैं। इस, इस कोने का कलर जो जो है ये पर्टिकुलर कलर है, यदि इस कलर का आप उपयोग कर लेंगे वो दोष दूर हो जाएगा। जैसे साउथ वेस्ट में सेप्टिक टैंक है तो निश्चित मानिए उसके घर में मतलब बीमारी बनी रहेगी, आर्थिक स्थिति खराब रहेगी रहेगी। अब सेप्टिक टैंक हटाने की स्थिति में कोई नहीं है तो क्या बोलेंगे उसको कि साहब आप इस पर लाल रंग पोत दीजिएगा तो आपका ये दोष खत्म हो जाएगा। कुछ उसी जगह के लिए कोई पीला कलर बोल देता है, कोई कलर पुतवा देता है इसके ऊपर। ऐसे टॉयलेट है तो टॉयलेट गलत जगह बन गया तो कमोड का जो होता है शीट होती है उसके पास कलरफुल पट्टी लगवा देंगे। तो इस तरीके से मैंने बहुत अलग अलग तरीके के लोगों को देखा है उपाय करते हुए, कलर के उपाय करते हुए देखा है। दोस्तों ये बिल्कुल गलत है, इससे एक नए पैसा का लाभ नहीं होता। जिन्होंने जिन्होंने कराए वो परेशान के परेशान ही रहे हैं। <clears throat> यदि आपके नैऋत्य कोण में अंडरग्राउंड वाटर टैंक या सेप्टिक टैंक या कोई भी टैंक है वो, तो वो गलत है, उसको वहाँ से हटाना पड़ेगा, उसको मिट्टी डालकर बंद करना पड़ेगा, उसको सही स्थान उत्तर या पूर्व दिशा में लाना होगा। इसके अलावा आप कितने उपाय कर लें, कितनी पूजा पाठ कर लें, यंत्र तंत्र मंत्र कुछ भी कर लें, एक नए पैसे का फ़ायदा नहीं होगा। ध्यान रखिएगा।